शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह मेजर नॉन agri commodities यानी प्रेशियस मेटल्स, बेस मेटल्स और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिलेगा। शुरुआत gold और silver से करते हैं। तो जिस प्रकार पिछले हफ्ते हमने gold और silver की बात की थी, एक उछाल आने की पूरी संभावना थी। हमने देखा कि शुरुआती दौर में चांदी में साठ हज़ार तक की गिरावट देखने मिली, वहीं gold में भी पचास हज़ार पाँच सौ तक की गिरावट आते हुए देखी। लेकिन ओवरऑल जो तेज़ी का रुख था वो फिर से दोबारा लौटा है बाज़ार में और हमने देखा है कि इक्यावन हज़ार दो सौ तक के ऊंचाइयाँ हमने gold में देखी, यानी स्पॉट gold में अठारह सौ सत्तर डॉलर, वहीं चांदी में भी बाईस डॉलर के ऊपर की क्लोजिंग आने में प्राइसेस कामयाब हुई हैं। भारतीय बाज़ारों में करीबन बासठ हज़ार पाँच सौ से छः सौ की क्लोजिंग देने में कामयाब हुई हैं। तो हमने निश्चित स्तरों पे लगातार पिछले दो हफ्तों में बाइंग का एक रुझान आते हुए देखा है। ऐसा लगता है आने वाले दिनों में ये रुख जो है वो जारी रहेगा। हालांकि चॉपीनेस या वॉलेटिलिटी रहेगी ज़रूर, लेकिन निचले स्तरों पे बाइंग का एक रुख रहेगा। मेजर कारण है कि डॉलर इंडेक्स में जो एक गिरावट का दौर है, यानी एक करेक्शन हमें 105 के स्तरों से 101 के स्तरों तक दिखाई दी है, वो चीज़ है वो जो प्रेशियस मेटल्स को फ़िलहाल अपसाइड ड्राइव कर रही हैं और हम देखेंगे कि 1900 डॉलर के करीब के भी प्राइसेस स्पॉट gold में देखने मिल सकते हैं। वहीं चांदी में ऐसा लगता है कि करीबन तिरसठ हज़ार सात सौ से आठ सौ तक के लेवल हमें देखने मिलेंगे इमीडिएट तौर पर, और एक्सट्रीम केस में साढ़े चौंसठ हज़ार तक के स्तर भी देखने मिल सकते हैं। तो यहाँ पर भी बाइंग की पूरी उम्मीद है। कॉरस्पॉन्डिंग लेवल्स अगर मैं भारतीय बाज़ारों में एम सी एक्स gold की बात करूँ तो ऐसा लगता है कि इक्यावन हज़ार पाँच सौ और उसके बाद इक्यावन हज़ार आठ सौ तक के स्तर देखने मिल सकते हैं। यानी डिप बाइंग करना एडवाइजेबल रहेगा। इमीडिएट तौर पर पचास हज़ार आठ सौ का सपोर्ट है gold में, वहीं चांदी में इमीडिएट तौर पर इकसठ हज़ार पाँच सौ का एक महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल बनता है। वहीं अगर एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो हमने हालांकि नेचुरल गैस में गिरावट का रुख देखा या सेलोन रैलीज होते हुए देखा, लेकिन crude में कच्चे तेल में हमने देखा कि हर डिप पे बाइंग जो है उभर कर आ रही है और हफ्ते का क्लोज कच्चे तेल में 9,250 के करीब प्राइसेस देने में कामयाब हुई हैं। यहाँ पर जो एक कॉन्ट्राडिक्टरी न्यूज़ आ रहे हैं, जहाँ पर एक तरफ यूरोपियन यूनियन ने जो जो टैंकर्स के थ्रू या शिप्स के थ्रू यूरोप में जो तेल आयात होता है रशिया से, उस पर एक बैन लगाया जिससे 90 प्रतिशत तक वहाँ पर जो import होगा रशिया से वो बैन हो जाएगा। वहीं हमने देखा कि ओपेक ने रशिया को एज अ मेंबर फ़िलहाल सस्पेंड करने की बात की थी। हालाँकि production भी बढ़ाया गया है। ओपेक की तरफ से चार लाख बत्तीस हज़ार बैरल्स पर डे के मुकाबले छः लाख अड़तालीस हज़ार बैरल्स पर डे की एक बढ़ोतरी करने की बात की गई है अगले दो महीनों तक। लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि निचले स्तरों से कच्चे तेल में जो है उछाल आता हुआ दिखा और लगभग रिसेंट हाइज जो 9310 के थे उसके आसपास ही फ़िलहाल क्लोज देने में कामयाब हुआ है। तो कच्चे तेल में ऐसा लगता है कि वॉलेटिलिटी यहाँ भी जारी रहेगी और डिप भी मिलती रहेंगे, लेकिन डिप पे बाइंग करना फ़ायदे का सौदा हो सकता है। अपसाइड में 9300 के ऊपर जैसे ही price निकलते हैं तो 9550 तक के स्तर इमीडिएट तौर पे देखेंगे और एक्सट्रीम केस में 9700 तक के भी लेवल देखने मिल सकते हैं। यानी जो पिछले ऑल टाइम हाइज थे नौ हज़ार नौ सौ छियानवे के थे, उसके काफ़ी करीब बाज़ार जाने की पूरी उम्मीद दिखा रहा है। वहीं पर नेचुरल गैस में मैं समझता हूँ कि यहाँ पर एक कॉन्ट्रेरियन बेट में लेके चलूँगा। मुझे लगता है कि इमीडिएट तौर पर 735 का जो ऑल टाइम हाई है या उसके करीब 734-50 के हाइज हैं, वो निकलना थोड़ा डिफ़िकल्ट नज़र आ रहा है। काफ़ी हद तक हम ट्रेंड को मैच्योर होता हुआ देख रहे हैं और ऐसा लगता है कि उछाल पे बिकवाली करना ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। इमीडिएट तौर पर 700 का लेवल है और उसके बाद 730 के करीब एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। जब भी उछाल देखने मिले आप बिकवाली कर सकते हैं। डाउन साइड में 640 और उसके बाद 615 तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं। तो यहाँ पर नेचुरल गैस में सेल ऑन रैलीज की सलाह होगी जब तक 735 के स्तर नहीं निकलते और हर उछाल पे एक बार बिकवाली करके निचले स्तरों पे प्रॉफिट बुकिंग की जा सकती है। वहीं पर बेस मेटल्स कॉम्प्लेक्स में हमने जितने टारगेट्स लास्ट टाइम डिस्कस किए थे, खास करके कॉपर में और जिंक में, वो अचीव होते हुए देखे। कॉपर हमने ज़बरदस्त तेज़ी के साथ 810 के ऊपर के स्तर भी आते हुए देखे, हालाँकि क्लोज आते आते 802 से 801 के क्लोज आते हुए देखे। आने वाले हफ्ते में ऐसा लगता है कि एक प्रॉफिट बुकिंग का दौर रहेगा, क्योंकि हमने 740 से लगातार जो एक शॉर्ट कवरिंग मूव है वो आते हुए देखा है। तो ऐसा लगता है यहाँ पर करेक्शन की ज़रूरत है बाज़ार में। 810 से 815 के लेवल जब तक नहीं निकल पाते तब तक कॉपर में गिरावट का रुख रह सकता है और 785 तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं। वहीं जिंक में भी हमने 238 के करीब के लेवल आते हुए देखे हैं, हालाँकि उसके बाद एक गिरावट आते हुए दिखी। तो ऐसा लग, लगता है कि जिंक में भी फ़िलहाल मुनाफा वसूली का दौर जारी रहेगा और 228 से 227 तक के स्तर देखने मिलेंगे, यानी यहाँ पर भी उछाल पे बिकवाली करके चला जा सकता है। वहीं अगर एल्यूमिनियम की बात करूँ तो एल्यूमिनियम में ऐसा लगता है कि अपसाइड जो है वो लिमिटेड होगा और 250 के स्तर जो है फ़िलहाल निकलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। हालाँकि फंडामेंटली अब भी मार्केट डेफिसिट में है, लेकिन क्योंकि बाकी के बेस मेटल्स एक दायरे में फंसे हुए हैं, यानी हमने रिसेंट लोज बनते हुए देखे थे कॉपर और जिंक में, तो उसका असर कहीं ना कहीं एल्यूमिनियम में भी आता हुआ दिख रहा है और ऐसा लगता है कि दोबारा हमें 235 से 232 तक के स्तर देखने मिलेंगे।
तो ओवरऑल बेस मेटल्स में एक मिला जुला सा रुझान रहेगा और हो सकता है कि हमें पिछले दो हफ्तों में जो ज़बरदस्त एक तेज़ी का रुख आते हुए देखा है वो फ़िलहाल थोड़ा टाइम थम सकता है। और क्योंकि जो चाइना मार्केट जो है वो ओपन हो गए हैं या चाइनीज़ economy भी ओपन अप हो गई है, तो निचले स्तरों पे ज़रूर हमें एक सपोर्ट दिखेगा। लेकिन फ़िलहाल आने वाले कुछ सेशंस के लिए ऐसा लगता है कि कॉपर में करीबन दो से ढाई फीसदी की और गिरावट है। वहीं पर जिंक में भी ऐसा लगता है कि तीन से साढ़े तीन फीसदी की गिरावट करंट लेवल से भी देखने मिलेगी। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ समय में जो मेजर नॉन agri commodities हैं उनमें क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।
फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।